Hello everyone, very good afternoon to all of you. स्वागत है सभी का आपके अपने परिवार teachers adda 247 YouTube channel पे। मेरा नाम है निधि अरोरा और फटाफट से धुआंधार तरीके से सारे स्टूडेंट्स आ जाएंगे क्योंकि आज के इस अधिकार बैच में हम प्रॉमिस करते हैं और दृढ़ निश्चय लेते हैं कि हम जुलाई ctet अटेम्प्ट को पहले ही प्रयास में पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो चाहे लैंग्वेज वन हो या लैंग्वेज टू क्लियर करके दिखाएंगे। तो धुआंधार तरीके से सारे स्टूडेंट्स आ जाएं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने चॉम्स्की की थियोरी डिस्कस करी की, करी थी, नॉम चॉम्स्की। आज की इस क्लास में हम लोग स्टेफन क्रैशन की थियोरी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अम, फटाफट से आ जाएंगे स्टूडेंट्स। मुझे धुआंधार तरीके से सबकी पार्टिसिपेशन चाहिए ताकि हम लोग डिस्कस कर सकें स्टेफन क्रैशन की थियोरी। देखो, अगर इस क्लास का फ्री पीडीएफ चाहिए तो डाउनलोड कर लेना अड्डा 247 एप्लीकेशन, और अगर मेरी क्लास डेली बेसिस पे अटेंड करनी है तो जुड़ जाना लाइव इसी पर्टिकुलर कक्षा में, ठीक है। स्टेफन क्रैशन और लैंग्वेज एक्विजिशन को जानेंगे। ये क्वेश्चन आपको सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज की पेडागॉजी में मिलता है, ठीक है। तो यानी कि अगर मैं मानकर चलूं आपके पास लैंग्वेज वन एंड लैंग्वेज टू, मिनिमम से मैक्सिमम दो से तीन क्वेश्चंस भी अगर आपके एक लैंग्वेज में आ गए तो चार से पांच क्वेश्चंस इस क्लास में आप डन डनाडन कर सकते हैं, पॉकेट में डाल सकते हैं। तो धुआंधार तरीके से सारे स्टूडेंट्स आ जाएंगे। एक शतक, दूसरी शतक और तीसरी शतक एक साथ लग जानी चाहिए क्योंकि तुम लोगों ने प्रॉमिस किया था हम डेली क्लास में आ जाएंगे। दीक्षा का मैं कमेंट देख रही थी, हाय आज हम टाइम से आए हैं, तो मैम भी तो टाइम से है भाई, यूट्यूब को स्टार्ट होने में एक मिनट लग जाता है और अगले एक मिनट में हमारी क्लास जो है हो गई थी शुरू, ठीक है। तो फटाफट से आ जाएंगे और स्टेफन क्रैशन की चर्चा करते हैं। चलिए, कौन कौन स्टूडेंट सुनने के लिए तैयार है? दीक्षा शर्मा, नीरज यादव, श्वेताम कुमारी, शिवानी तोमर, अनुष्का सिंह, निशा सैनी, डॉली कुमारी एंड एवरीबडी एल्स। क्या हाल चाल है सारे स्टूडेंट्स के? देखो, मैं एक बात बताना चाहूंगी, जो स्टेफन क्रैशन है वो एक लिंग्विस्ट रहे हैं और एजुकेशनल रिसर्चर रहे हैं, ठीक है। तो याद रखना, जो हमने बात करी थी इनका नाम डॉक्टर स्टेफन क्रैशन भी है, ठीक है, या प्रोफेसर स्टेफन क्रैशन भी है इनका नाम। तो ये चीज याद रखो कि जब हमने नॉम चॉम्स्की की डिस्कशन करी थी तो वो हमारे लिंग्विस्ट रहे हैं, एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट भी रहे हैं, ठीक है, साइको लिंग्विस्ट भी रहे हैं, लेकिन ये एजुकेशनल रिसर्चर रहे हैं, यानी कि खोजी। और जो स्टूडेंट रिसर्चर की तरह एक्ट करता है या फिर कोई चीज के इन डेप्थ जाकर कोई चीज पे खोजबीन करना चाहता है, उस अप्रोच को हम पेडागॉजी के अंडर कहते हैं ह्यूरिस्टिक अप्रोच। क्या कहते हैं? ह्यूरिस्टिक अप्रोच। याद रखिएगा ये चीज, नोट डाउन कर लीजिए जिन्हें नहीं पता है। दो छह हो गए, अभी तक एक शतक नहीं लगी है।
नाक कटवाने वाले काम कर रहे हो तुम। इंग्लिश विद निधि अरोरा की क्लास में हर एक स्टूडेंट थियरी के साथ क्वेश्चन लगा के जाता है और जुलाई अटेम्प्ट को और भी ज्यादा सुनिश्चित करता है। तो कितने स्टूडेंट्स हमारे साथ हैं, जल्दी जल्दी बताइए। नमस्कार, हाय, राम राम, सत श्री अकाल, राधे राधे। अभी तक दो दस तक हम ग्रीट ही करते रह जाएंगे, है ना। Thank you, thank you. He has made significant contributions to the field of second language acquisition. उन्होंने एक अपनी नींव जो है रखी थी और एक नई अप्रोच दी थी लैंग्वेज को। उन्होंने बोला कि पहली भाषा को भी बहुत ही स्वाभाविक रूप से सीखा जा सकता है। उन्होंने बोला कि second language can also be acquired, ठीक है, एंड that to naturally. हम सेकेंड लैंग्वेज को भी नेचुरली अक्वायर कर सकते हैं, यानी कि ग्रास्प कर सकते हैं, अब्जॉर्ब कर सकते हैं। ये था हमारा सेकेंड लैंग्वेज एक्विजिशन और ये थी उनकी कंट्रीब्यूशन, यानी कि आप क्या दान दे सकते हैं, क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है, आपका क्या सहयोग है। नेक्स्ट देखिए, Krashen is best known for his theory called the input hypothesis और मॉनिटर हाइपोथेसिस मॉडल, ठीक है। क्रैशन जी की एक बहुत ही फेमस थियरी रही है जिसको हम कहते हैं इनपुट हाइपोथेसिस या फिर मॉनिटर मॉडल है। तो ये एक ही हाइपोथेसिस, लेकिन इसको ब्रेकअप करके हम बहुत डिटेल में चर्चा करते हैं। आज हम सिर्फ और सिर्फ स्टेफन क्रैशन की थियरी को समझेंगे। हमने इनके नाम का प्रोनाउंसिएशन समझा, जैसे कि नॉम चॉम्स्की नहीं होता, नॉम चॉम्स्की होता है, ठीक है। हमने स्टीफन क्रेशन नहीं बोला, हमने स्टेफन क्रैशन बोला है, स्टेफन क्रैशन that is, ठीक है। क्रेशन भी नहीं होता, इट्स स्टेफन क्रैशन। समझ गए ये बात हम। चलिए, तो इनपुट हाइपोथेसिस की हम लोग आने वाले टाइम में चर्चा करने वाले हैं। अगर ये बात हमें समझ में आती है तो आप लोग थम्स अप थम्स अप दो और यार सेशन को थोड़ा धुआंधार बनाओ। कैसे बना सकते हैं? फायर इमोजी से। लगना चाहिए कि सेशन में आग लग गई है। पूरे भारतवर्ष में अगर इंग्लिश पेडागॉजी हम लाइव पढ़ रहे हैं तो वो इंग्लिश विद निधि अरोरा की क्लास है, only on teachers Adda YouTube channel. ये पूरे देश को बता दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो, एक रिकॉर्डिंग लिसनिंग की बात चल रही है, यानी कि एक जो मैसेज है बेटा कैसे पहुंचता है, ध्यान से सुनना मेरी बात। एक मैसेज जो है कैसे पहुंचता है, एक सेंडर है, ठीक है, उसने क्या करा, एक मैसेज को पहुंचाया रिसीवर तक, ठीक है। हमें वो मैसेज समझ में आया, जैसे हाँ भाभी जी ऐसा है वैसा है, फिर सुन लिया, फिर बाद में दोबारा से रिस्पॉन्स आया, तो अब ये सेंडर बन गया, कम्युनिकेशन इसके थ्रू हो रही है, so it's always a two way process. और अब ये रिसीवर बन गए क्योंकि अब ये सुनने वाले एंड पर हैं। समझ में आती है ये बात? तो जो मैसेज पहुंचाता है वो देता है कम्युनिकेशन का इनपुट, और ये जो भी रिप्लाई करेगा या जो भी रिस्पॉन्स होगा, चाहे वो इशारों इशारों में करे चाहे वो बोल करके करे, वो मैसेज हमारा आउटपुट होता है कि आपने इससे क्या किया, क्या आपने मैसेज को एनकोड किया, क्या आपने मैसेज को डीकोड करा, मन, मन, मतलब कि क्या आपने मैसेज को सिर्फ समझा या समझकर कहीं प्रकट करा, उस इंफॉर्मेशन को यूज करा, कहीं जाकर बोल दिया, अभी व्यक्त करा उसको मौखिक या लिखित प्रक्रिया से। Very good afternoon to all of you, सारे स्टूडेंट्स टाइम से आ जाया करो, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या क्या चीजें समझ में आती है कि उनकी थियोरी के अकॉर्डिंग लैंग्वेज का अर्जन होता है, एक्विजिशन, और वो तभी होता है जब लर्नर्स को एक्सपोज किया जाए, यानी कि ऐसे वातावरण में डाला जाए अंडरस्टैंडेबल इनपुट देने के लिए। फॉर एग्जाम्पल देखो, मैं आपको एक बहुत ही प्यारी बात बताती हूँ, इन्होंने अंडरस्टैंडेबल इनपुट बोला है, ध्यान से सुनना। आप बाजार गए, ठीक है, मार्केट में आपने सब्जी लेनी है या आपने फ्रूट्स लेने हैं, ठीक है, आपको कोई बोले कि मैम ड्रैगन फ्रूट ले लो, और हमें तो पता ही नहीं है ड्रैगन फ्रूट क्या है, हमने तो टाइप्स ऑफ फ्रूट्स कभी पढ़े ही नहीं, हमें तो लीची पता थी, हमें स्ट्रॉबेरी भी नहीं पता, हमें रास्पबेरी भी नहीं पता, हमें मस्क मेलन नहीं पता क्या होता है। तो जब वेंडर आपसे बोल रहा है मस्क मेलन और आप कहोगे नहीं हमारे यहाँ तो खरबूजा कहते हैं, भाई उनके यहाँ भी खरबूजा ही कहते हैं, वेंडर तो इंडिया का ही है ना, लेकिन फिर भी वो बता रहे हैं कि ऐसा इनपुट जो आपने पहले पढ़ा हुआ है, अगर आपने पहले पढ़ा हुआ होता तो आपको ऐसा नहीं लगता कि हमारे यहाँ ये कहते हैं या फिर ऐसा इसको समझा नहीं जा सकता है। तो ऐसा इनपुट दिया जाता है इस लैंग्वेज में कि नेचुरली आप अक्वायर करो और आपको समझाया भी इसी तरीके से जाए कि जो मानो कि आपका वो स्वाभाविक भाषा हो, माना कि आप उसे सदियों से जानते हो, आप उसे बचपन से पहचानते हो किसी भी चीज को या किसी भी इंसान को, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम लाइबा नाज जी। चलिए, he suggests that learners acquire language through exposure. उन्होंने ये भी सजेस्ट करा कि लैंग्वेज को अक्वायर किया जाता है पर्टिकुलर वातावरण में डालने से। देखो भाई, अगर किसी इंसान को ड्राइविंग सीखनी है तो उसकी थियोरी पढ़कर ड्राइविंग नहीं आएगी, आपको अपने आप को इम्पोज करना पड़ेगा, इन्फ्लेक्ट करना पड़ेगा अलग-अलग परिस्थितियों में कि जाम में कैसे चलाई जाती है, कितने प्रकार से जाम लगते हैं, ट्रक वाला आता है तो कैसे जाम लगेगा, बस खड़ी होगी तो कैसे, बाइक वाला साइड से निकाल रहा होगा तो कैसे होगा। तो that's how you learn to drive, right. तो ऐसे एक्सपोजर आपको चाहिए। स्विमिंग की थियोरी पढ़ लेने से स्विमिंग नहीं आ जाती है, आपको मैदान में, आपको पूल में कूदना पड़ेगा, तब जाके आपको पता चलेगा कि हाथ पैर कैसे चलाने हैं। तो यानी कि आप एक मीनिंगफुल और इंटरेस्टिंग लैंग्वेज के वातावरण में अपने आप को एक्सपोज करेंगे, अलग-अलग परिस्थितियों में बोलने का प्रयास करेंगे, ऐसी परिस्थितियों में अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे, rather than through explicit instruction और करेक्शन, बजाय कि उसकी थियोरी पढ़ने के। यानी कि ग्रामर जो एक टॉपिक है हमारा, जिसको हम मशहूर तरीके से जानते भी हैं, तो ग्रामर अक्सर हम कैसे पढ़ते हैं भारत में कि रूल्स पढ़ लिए, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, टेंसेस के रूल्स पढ़ लिए, वाक्य के रूल्स पढ़ लिए, बात खत्म, आ गई grammar. That's not how exactly grammar is learned बेटा। ग्रामर को रियल लाइफ में यूज करना होता है। मुझसे स्टूडेंट ने एक बार पूछा कि मैम एक्टिव पैसिव का कैसे यूज करें, है ना दीक्षा, है ना नरेश कोहली, है ना ऋतु गुप्ता, मैम ना इसका एक्टिव पैसिव वॉइस का यूज क्या है, बात को ऐसे बोलना और ऐसे बोल देना।
मैंने बोला सपोज आपको फेमस होना है और आपको कुकिंग का बहुत शौक है, ठीक है, आपने एक अपना यूट्यूब चैनल खोल लिया, अब वहां पे आप कुकिंग वीडियोस बना रहे हैं, ठीक है। पहला तरीका, आपकी जो स्पीच है समझाने की, सामने वाले तक मैसेज पहुंचाने की, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होनी चाहिए वो, तभी जाके कोई आपकी वीडियो देखेंगे ना, आपकी वीडियो कैसे आउटस्टैंड करेगी। तो अगर आपको आउटशाइन करना है तो आपने अलग तरीके की भाषा का इस्तेमाल करा, एज एन ब्यूटिफाई करा अपने सेंटेंसेस को। पहले तो आप मान लो as good as as easy as चाय बनाना सिखा रहे हो, आपने बोला we add sugar, ठीक है, हम शुगर ऐड करते हैं, पर आप ही कर रहे हो कि कोई भी और कर सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो भी काम कर रहे हैं हम ही कर रहे हैं, मानव मनुष्य कर रहा है। तो हम ये भी तो कह सकते हैं ना इसको दूसरे तरीके से कि हमारे द्वारा काम किया जाता है, या हमारे द्वारा को हटा दो और ये बोलो काम किया गया। तो हम शुगर ऐड करने को ये भी बोल सकते हैं sugar is added, sugar add की गई, ऑब्वियसली हमारे द्वारा की गई, ऑब्वियसली मैं आपको ये विधि सिखा रही हूँ। तो कुछ चीजें बट अंडरस्टूड है, हमने बस वो एक्शन डूअर को एक्शन रिसीवर पे पहुंचा दिया कि we don't add sugar, sugar is added, not that it's automatically added, हमने खुद ऐड करी है बट हमने क्रेडिट्स नहीं दिए, हमने बस बोल दिया sugar is added, tea is, milk is poured, तो शुगर ऐड की गई, मिल्क पोर किया गया हमारे द्वारा ही। तो अगर मैं बोलूं कि भाई चोर ने मेरा पर्स चुरा लिया, ठीक है, गॉड फॉरबिड, या दूसरा मैं बोलूं मेरा पर्स चोरी हो गया, ऑब्वियसली चोर के द्वारा हुआ है, अगर मेरे को पता है चोर है कौन तो बात ही क्या थी, मैं क्यों उस बात की रैंट करूंगी, समझे ये बात। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि इनपुट दो अंडरस्टैंडेबल, जो समझा जाया जा सके, और इंटरेस्टिंग एक्सपोजर दो लैंग्वेज का, अर्थपूर्ण होना चाहिए। आप ऐसे माहौल में बच्चे को डालो, इन्वॉल्व करवाओ, इंडल्ज करवाओ, रादर देन बजाय कि आप डिटेल में इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हो। मैं आपको पढ़ा दूंगी, किसी एक इंसान को पेडागॉजी नहीं आ पाएगी जब तक आप क्वेश्चन को इनेबल ना करो। मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं, कहते हैं मैम केवीएस का जो इंटरव्यू है ना, आप कुछ टिप्स दे दो। भाई टिप्स का आप करोगे क्या जब तक आप अपने आप को स्ट्रेसफुल माहौल में, उस मॉक प्रैक्टिस के माहौल में इनेबल नहीं करवाओगे। आपको जैसे बोलते हैं ना, things are easier said than done, कहना बहुत ईजी है पर जब उसको इम्प्लीमेंट करने की बात आती है ना तो अच्छे अच्छे जो है छक्के छूट जाते हैं सबके। तो वही माहौल में आपको डालना है, ठीक है, समझ गए। हमारा चोरी नहीं होता है, बढ़िया बढ़िया, तुम बहुत सही जा रहे हो, अच्छी बात है, हमारे तो पैसे ही गिर जाते हैं, एसजीएम स्टडी कह रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो ये क्या है, जो भी आप लिसनिंग का इनपुट दो, आप मैं आपको तक कोई ज्ञान पहुंचाऊं या आप मुझे कोई बात बताओ तो वो मुझे पहले से पता होनी चाहिए, तब जाके मैं उसमें कुछ ऐड ऑन कर सकती हूँ। मुझे पता ही नहीं है बिना सर पैर की बातें, जैसे फर्स्ट क्लास के बच्चे को आप थर्मोडायनेमिक्स पढ़ाओगे तो उसको क्या पता भाई, पहले उसे ए फॉर एप्पल बोलना तो सिखा दो, ठीक है। तो वो वाली बात है ये कि लिसनिंग में इनपुट दो जो समझे जाए जा सके। चलिए आगे चलते हैं।
यहाँ तक किस किस को समझ में आया, आगे बढ़ेंगे तभी हम। छोटा सा ही हाइपोथेसिस है, अब मैं क्वेश्चंस पे ज्यादा टाइम जो है इन्वेस्ट करूंगी। क्वेश्चंस हमें बहुत ही धड़ाधड़ करने हैं। जल्दी बताइए फटाफट से, जल्दी जल्दी। Sushil Kumar, Chandrani Bharti, Afsa Khan, Neeraj Yadav, Shubhi art and craft gallery. देखो पेडागॉजी बहुत जगह से पढ़ते होगे, बहुत तरीके से पढ़ते होगे। ये पंद्रह मिनट में जो मैंने आपको समावेश दिया ना, इतने अच्छे तरीके से आपने कभी नहीं पढ़ी है, ये मैं गारंटीड बता सकती हूँ। क्यों? क्योंकि एक एक वर्ड को इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना, उसके बाद उसका क्रक्स सारांश बताना, और एक लैंग्वेज टीचर के द्वारा, ताकि दोनों ही लैंग्वेज आपकी सॉर्टेड हो सके, दोनों ही लैंग्वेज में आपके जो है आपको कंट्रीब्यूशन मिले, काम आ सके, ये आपको इसी क्लास में मिलेगा सिर्फ, ठीक है। तो दो बजे हमें डेली जुड़ना है क्लास में। गुड, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, क्या ही बात है। चलिए आगे चलते हैं। स्टेफन क्राशन, इनका हाइपोथेसिस इन्होंने बोला इनपुट या मॉनिटर हाइपोथेसिस, ठीक है, इस हाइपोथेसिस का नाम है। चलिए जानिए, देखते हैं इसे क्या बोलते हैं। अफसा खान जी, शन्नू जी को याद कर रही हैं भाई, इस क्लास को भी याद कर लो, इंग्लिश पेडागॉजी को करवा दो, पैसेज में प्रॉब्लम होती है, बिल्कुल करवाएंगे रिशु खान, आप चिंता मत कीजिए। 200 स्टूडेंट्स सबसे बेस्ट आपका है जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ये आपका बड़प्पन है। चलिए इनपुट हाइपोथेसिस, मैंने क्या बोला कि इनपुट दिया जाता है, कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, दैट इज योर इनपुट। मैं आपको अभी इनपुट प्रोवाइड करवा रही हूँ, ठीक है। आप उस नॉलेज को, इंफॉर्मेशन को कैसे यूज करोगे वो आपका आउटपुट रहेगा, right. Language acquisition occurs through exposure. Exposure मतलब वो उचित एनवायरनमेंट जहां पे बच्चा ग्रो कर सके, ठीक है। एक्सपोजर मतलब वो उचित प्लेटफॉर्म या अपॉर्चुनिटी जहां पे बच्चा, बच्चे की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो। जैसे यहाँ पे देखो इनपुट, इसको प्रोसेस किया, डबल हो गया, आउटपुट बढ़िया निकल गया, एक स्टार से दो स्टार बन गया। ये हमारा प्रोसेस था, यानी कि बच्चा पुरानी लर्निंग में नई लर्निंग को हर दिन ऐड करता है। जैसे मैंने क्लिप का बहुत फेमस एग्जाम्पल दिया हुआ है स्टूडेंट्स को, बालों में लगाने वाली क्लिप, हैंगर क्लिप कपड़े टांगने वाली, और पेपर पे वेट रखने वाली पेपर क्लिप, बुक मार्क, तीन प्रकार की अलग अलग क्लिप्स हो गई हैं। आज उसने एक क्लिप सीखी, कल दो सीखी, परसों तीन सीखी, और तरसों उसने चौथी क्लिप भी सीखी, जो शॉर्ट क्लिप्स होती है वीडियो की, वीडियो का छोटा सा पोर्शन, उसको भी हम क्लिप कहते हैं। तो उसने ऐसे करके अपनी नॉलेज को ज्ञानवर्धक बनाया, मीनिंगफुल बनाया। To comprehensible input that is slightly beyond the learner's current level. आप देखो मेरी बात ध्यान से समझो, अगर आपने सीखा आज ए फॉर एप्पल, कल भी यही सीखा, परसों भी यही सीखा, तरसों भी यही सीखा, अगले दस दिन तक ए फॉर एप्पल सीखा। तो आपकी क्या खाक लर्निंग हुई है कि मैम हम एप्पल को और अच्छे से सीख रहे हैं, हम एप्पल का प्रोनाउंसिएशन सीख रहे हैं, मैम हम एप्पल के बारे में जान रहे हैं। भाई एप्पल के बारे में जानना और एप्पल का प्रोनाउंसिएशन, एप्पल को पहचानना अलग अलग चीजें हैं। आप एप्पल को पहचानना सीख रहे हो पहले दस दिन तक, तो आपकी कोई लर्निंग नहीं है, ये कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है लर्निंग का। तो अपने दिमाग से ये जो ख्याल है वो हटा दीजिए कि आप कोई लर्निंग प्रोसेस में लीन है या इन्वॉल्व है, ठीक है। तो लैंग्वेज एक्विजिशन तभी हो सकती है, नई लैंग्वेज को स्वाभाविक तभी बनाया जा सकता है जब हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखें। जैसे आप डेली दो बजे क्लास में आकर कुछ नया सीखते हैं, तो जैसे आई आपकी लर्निंग है, क्राशन जी ने बोला आज आपने ए फॉर एप्पल सीखा, कल आपने ए फॉर एरोप्लेन सीखा, ठीक है, परसों आपने ए फॉर एयरप्लेन प्लेन सीखा। तो यहाँ पे आप अपनी लर्निंग को ग्रूम कर रहे हो, हर दिन कुछ छोटा छोटा लेवल वाइज ग्रेडेड मैनर में इंटीग्रेशन के साथ नया सीख रहे हो। वो नया आपके लाइफ में ज्ञानवर्धक चीजों को ऐड कर रहा है, आपकी जिंदगी में ज्ञान बढ़ा रहा है। तो यानी कि बच्चा डेली फिर उसकी इंग्लिश जो है वो नेचुरली इंप्रूव हो गई है, सही हो गई है, क्योंकि वो हर दिन नया सीख रहा है। तो करंट लेवल से हर दिन एक अप अबव, जैसे फर्स्ट क्लास का सिलेबस के बाद सेकंड क्लास में एक लेवल अप मिलेगा, थर्ड क्लास में एक लेवल अप मिलेगा। क्यों? वो लेवल अप जरूरी है जानने के लिए, समझने के लिए। समझ गए बात? ए फॉर अड्डा, क्या बात है। तो आई प्लस वन उसकी लर्निंग होती है। तो यहाँ पे देखो बच्ची ने आज क्या सीखा, सीड। इसने वो देख रही है सीड कैसे होता है, सीड से कैसे बनता है प्लांट और प्लांट से कैसे बनेगा ट्री, ये उसका प्रोसेस वो हर दिन सीख रही है, हर दिन नर्चर कर रही है, पानी दे रही है। ये बच्चा ड्राइंग सीख रहा है और इस ड्राइंग में वो देख रहा है वन प्लस टू, ठीक है, वन प्लस टू। उसने पहले वन समझना सीखा, फिर टू सीखा, फिर देखा जब एक और एक ग्यारह नहीं हो सकता है, वैसे ही two plus one is equals to three होगा। ये उसने खुद ने एडिशन जाना, पहले वन का मतलब जाना, अगले दिन टू का मतलब, और तीसरे दिन इन दोनों को ऐड करना भी सीख लिया है उसने, या पहले पूरी गिनती सीखी, ठीक है, समझ गए। यहाँ पे बच्चे म्यूजिक का लेसन सीख रहे हैं, तो म्यूजिक के लेसन में क्या होता है, सबसे पहले जो म्यूजिक में लेसन सिखाया जाता है वो क्या होता है, सारे गामा पा धा नी सा। तो ये सारे गामा पा धा नी सा सीख रहा है पूरा, वो बजाना वो सीखेगा तभी उसी नोट पर वो कोई गाना प्ले करना सीख सकता है, as good as happy birthday to you, ठीक है। तो वो उनके नोट सीखेगा, तो क्या कर रहा है वो स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहा है, उसकी जो लर्निंग है वो स्टेप बाय स्टेप है। आप भी स्टेप बाय स्टेप अब क्वेश्चंस के आंसर्स मेरे साथ लगा पाएंगे। समझे क्या बताइए? अगर समझे तो 200 स्टूडेंट्स इस क्लास में आंसर करने चाहिए और एक स्माइली फेस के साथ। चले आगे, चलिए भाई फटाफट से।
दूसरा आ जाता है अक्विजिशन लर्निंग हाइपोथेसिस। ठीक है, मैं ढाई बजे क्वेश्चंस की भरमार दे दूंगी। मैम एक बार personification, simile, metaphor, synecdoche, metonymy, assonance भी करवा दीजिए। गुंजन शर्मा सैटरडे, इस सैटरडे डन है, फिगर्स ऑफ स्पीच एक क्लास में खल्लास कर देंगे। ठीक है, देखो अगर आपको समझ में आ रहा है तो थम्स अप दो, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो थम्स डाउन दो, पर दिखाओ, शो करो कि हमने लाइक किया इस सेशन को, हम क्लास में मौजूद है, आपकी बात सुन रहे हैं, वो दिखना चाहिए प्यार, और हर दिन लोगों तक बढ़ता रहे वो प्यार, तभी लगेगा कि हम कुछ पढ़ रहे हैं। हमारा असली कंपटीशन हम खुद हैं। अगर हम ये सोचे कि नहीं हमारी निधि मैम किसका ज्ञान हम किसी और के साथ शेयर नहीं करेंगे, तो इंग्लिश भी अकेले ही बोलते हुए रह जाओगे इस दुनिया में। किससे बात करने के लिए होगा वो स्किल? आप किसके लिए सीख रहे हो? दुनिया के सामने बताने के लिए कि हमें वो स्किल आती है, तो वो दुनिया को भी ऐड ऑन होना पड़ेगा उसमें। ठीक है, चलिए विकास तिवारी, बहुत ही बढ़िया। Acquisition, thank you, thank you so much. Acquisition learning hypothesis क्या होता है? अक्विजिशन है अर्जन, लर्निंग क्या है अधिगम? अर्जुन और अधिगम एक साथ कैसे हो सकते हैं? और ये हाइपोथेसिस है, ठीक है, ये एक थियोरी है दी गई है, ठीक है, प्रस्ताव रखा गया है स्टेफन क्रैशन के द्वारा। There is a distinction between acquiring language and learning language. अब यहाँ पर आप डिफरेंस समझेंगे एक्विजिशन एंड लर्निंग का, ध्यान से समझना। एक हाथ में है मेरे एक्विजिशन, ठीक है, दूसरे तरफ है मेरा लर्निंग। मैं ये पॉइंटर्स अगर आपको ये स्क्रीनशॉट में दे दूं तो आपको इसके बाहर और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो यहीं से आप अपना दूसरा टॉपिक भी पढ़ रहे हैं, एक्विजिशन वर्सेस लर्निंग। बताऊं क्या? देखो भाई ध्यान से सुनना। पहली बात तो एक्विजिशन एक नेचुरल प्रोसेस है, अपनी अपनी भाषा आ जाती है, ठीक है, कल भी बताया था, थोड़ा सा हिंट दी थी मैंने। लर्निंग एक प्रोसेस है जिसको हम कहते हैं डेलिबरेट प्रोसेस, जानबूझकर ये प्रक्रिया करवाई जाती है। आप होशो आवाज में हैं और आपको पता है आप कुछ सीखने जा रहे हैं, ये नेचुरल प्रोसेस हो गया, ये डेलिबरेट प्रोसेस हो गया। जल्दी बताइए, क्लियर है ये बात? जानबूझकर सिखाया जाता है, स्कूल में भिजवाया जाता है, ठीक है। तो जब नेचुरली आप लैंग्वेज को अक्वायर कर रहे हो तो आप घर परिवार में सीख रहे हो, तो आप अपने फेमिलियर एनवायरनमेंट में हैं, ठीक है, आप परिचित एनवायरनमेंट में हैं, फेमिलियर एनवायरनमेंट, अपनी इमीडिएट सराउंडिंग में हो जिसको कहा जाता है, जहीं जहां पे ही आप पले बड़े हो। लर्निंग हमेशा फॉर्मल इंस्टीट्यूट में जाकर सीखी जाती है, यानी कि औपचारिक, ये आपका एक डिसीजन है कि हम, आ, या आपके पेरेंट्स का डिसीजन है कि बच्चे को स्कूल भेजना है, ये चीज़ें सिखानी है हमें अपने बच्चों को, ठीक है। चलिए, आगे बढ़े। अब होता क्या है, जब मैंने आपको चॉम्स्की की थ्योरी पढ़ाई थी, मैंने बताया था आपको कि बच्चा दो से चार साल की आयु में जो होता है उसका क्रिटिकल पीरियड, वो सबसे ज्यादा तेजी से लैंग्वेज को सीख सकता है और वो कितनी भी लैंग्वेजेस सीख सकता है। वो लैंग्वेज को अगर नेचुरली सिखाना है बच्चे को तो थोड़े टाइम के लिए आपको लगाम लगानी पड़ेगी अपनी मातृभाषा की। फॉर एग्जाम्पल, मैंने ऐसे केसेस देखे हैं जहाँ पे बच्चा पलता बढ़ता है एक हरियाणवी फैमिली में, जिसकी मातृ जिसकी जो बोली है वो स्थानीय बोली है, ठीक है, वो हरियाणवी ही बोलता है, लेकिन जब वो बच्चे को स्कूल भेजा जाता है तो उसके माँ बाप, उसके पेरेंट्स एक डिसीजन लेते हैं कि अभी घर पर कुछ समय के लिए कोई भी हरियाणवी का प्रयोग नहीं करेगा, वो इंग्लिश बोलेंगे। क्यों? क्योंकि हमें अपने बच्चे को पहले स्वाभाविक रूप से इंग्लिश सिखाना है। जब वो उस चीज़ में प्रोफिशिएंट हो जाए तो वो बराबर रूप से दोनों ही भाषा का चयन कर सकता है, ठीक है। ये डिसीजन लिया गया क्योंकि एक फेमिलियर एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवाया गया है बच्चे को। समझ में आ गई ये बात? अच्छा, एक्विजिशन आपको पता भी नहीं होता है, सोते जागते उठते खाते बैठते आपने कब सीख लिया, तो ये एक सबकॉन्शियस प्रोसेस है। सबकॉन्शियस क्या होता है, हमारी बॉडी को अपने आप पता चल जाता है हमें कब भूख लग रही है, कब प्यास लग रही है, अपने आप, ठीक है। तो ये सबकॉन्शियस है। ये कॉन्शियस प्रोसेस है, यानी कि एक चेतन प्रक्रिया है जिसमें आपको एक रिमाइंडर सेट करना होता है कि भाई मुझे पंद्रह मिनट में पानी पीना है, ठीक है। तो आप एक अलार्म लगा के रखते हो जो आपका डेली रिमाइंडर है, हर पंद्रह मिनट में बजेगा, आपको रिमाइंडर देता है पानी पीना पीने का, समझ गए। या सुबह उठने के लिए जो अलार्म लगाते हो, आप नींद में हो, वो आपका नेचुरल प्रोसेस है। आप अपने आप को एक फोर्सफुल, मतलब एक्सटर्नल फोर्स लगाकर जगा रहे हो, वो आपका लर्निंग है। समझ गए ये बात? यस, राइट। तो ये क्या होता है, अपने आप हो जाता है, जैसे कि मैंने बोला नेचुरल है, तो इसमें क्या होता है, नो फोर्स इज अप्लाइड, अपने आप हो जाता है, ये बॉडी को अपने आप पता चल जाता है। इसमें एक्सटर्नल फोर्स को अप्लाई किया जाता है स्कूल भेजने का, ठीक है, एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड. समझ गए ये बात? जल्दी जल्दी बताएंगे फटाफट से। दो सौ बीस बच्चे ज्वाइन करने चाहिए। Lexical words, articulators, intonation, sight words, ma'am ये सब कब पढ़ाओगे? एल एस आर डब्ल्यू जब पढ़ाएंगे ना विकास तिवारी, तब पढ़ाएंगे और डिटेल में पढ़ाएंगे, सो डोंट यू वरी. चलिए जल्दी बताइए, समझ में आई हमें ये बात? पांचवी बात, अब क्या हो सकता है कि ये जैसे बोला कॉन्शियस है, सबकॉन्शियस है, कोई फोर्स अप्लाई नहीं होता, ये बच्चा कहाँ सीखता है? इमीडिएट सराउंडिंग में, ये स्कूल में जाके सीखता है। तो एग्जाम्पल इसके दे सकते हैं कि अपनी फैमिली से सीखता है, ठीक है, या अपनी अपब्रिंगिंग से सीखता है, जहाँ जैसे भी उसका लालन पालन होता है वहाँ सीखता है, और ये बच्चा स्कूल में जा कर के सीखता है पढ़ना लिखना, ठीक है। अब ये आपकी ना हमेशा लैंग्वेज वन होती है, ठीक है, आप जिस भी भाषा में पलते बढ़ते हो वो आपकी लैंग्वेज वन है, यानी कि आपकी वो मदर्स टंग है। पर ऑन दी अदर हैंड ये जो आपकी भाषा है ना जनाब, वो आपकी लैंग्वेज टू है।
ठीक है। लैंग्वेज टू का मतलब है आपकी टारगेट लैंग्वेज है जो आप सीखने जा रहे हैं, और वो कोई स्किल भी हो सकती है। अभी हम भाषा की बात कर रहे हैं। अगर आप साइंस सब्जेक्ट को डिटेल में सीखने जा रहे हो स्कूल में तो वो आपकी लर्निंग है। ऐसे ही आप कोई लैंग्वेज सीखने जा रहे हो स्कूल में तो वो आपकी टारगेट लैंग्वेज है। धुआंधार तरीके से लाइक और शेयर हो जाना चाहिए क्योंकि अब क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो जो स्टेफन क्रैशन की थियोरी थी, पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, समझ में आ गई ये बात। जो स्टेफन क्रैशन की थियोरी थी उन्होंने ये बोला कि हमें अक्विजिशन लर्निंग हाइपोथेसिस देना है, मतलब आप अपनी दूसरी भाषा बच्चे को सिखाना चाहते हो लेकिन बहुत ही बराबर और स्वाभाविक रूप से। तो मैंने कल एक बहुत ही फेमस एग्जाम्पल दिया था, मेरे ऐसे काफी दोस्त हैं जिन्हें अपने 25 साल में तो अंग्रेजी आई नहीं, लेकिन जैसे ही वो कनाडा चले जाते हैं, कनाडा मूव कर जाते हैं, तो उन्हें 2 महीने में इंग्लिश आ गई, बिकॉज उन्हें वो परिचित एनवायरनमेंट मिल गया जहां पर उनका मजाक नहीं उड़ाया जाता गलत इंग्लिश बोलने पे। और दूसरा ये कि उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है बजाय की, like they don't they do not have any other option but to speak in English, ठीक है। They only, they can only rely on English, तभी सामने वाले को उनकी बात समझ में आएगी, चमकेगी। तो ये हाइपोथेसिस भी उन्होंने दिया कि ये फर्क है अक्वायर करने में और लर्निंग में। आप इंग्लिश को अपनी स्वाभाविक भा-, स्वाभाविक भाषा बना सकते हैं जब कोई फोर्स ना अप्लाई करें, अपने आप बच्चे के मन में आए, ठीक है, उसको बात करने के लिए लोग मिले, बच्चा खुद का एक दिन उठ के कि यार आज इंग्लिश बोलने का मन है, अब I will talk in English, think in English, laugh in English, drink water in English, ठीक है, whatever is it that I do, जो सब आई विल मेक श्योर कि वो सब कुछ इंग्लिश में हो, ठीक है। तो इंग्लिश में ही वो सारी चीजें कर रहा है, राइमिंग सीखी, ठीक है। बचपन में गए, मैंने ना ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार बोलना सीखा था, मुझे इसका मतलब भी नहीं पता था, बस मेरी मैम मुझे एक्शन सिखाती थी और मैं वो बोल देती थी। जैसे उसकी लास्ट लाइन है, up above the world so high like a diamond in the sky, मैं हमेशा ऐसे बोलती थी अप अबर द बल तो बाई, <laughs> ठीक है। So I use to think कि जो मैम बोल रही है बस मुझे उसे इमिटेट करना है, कॉपी करना है, मतलब तो बाद में समझा जाएगा। कहीं ना कहीं वो लैंग्वेज में, अपनी भाषा में इनग्रेन, अपनी नेचुरल वोकल कॉर्ड्स में इनग्रेन कर रही थी और खुद से नहीं मुझे करवाया जा रहा था, वो लर्निंग को इजी और एक्विजिशन बनाया जा रहा था। चलिए, तो ये दो हाइपोथेसिस थे, एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। मीनवाइल 2:30 बज गए हैं, सारे स्टूडेंट जुड़ जाएंगे। स्टेफन क्रैशन ने हमें सिखाया कि लैंग्वेज को अगर एक्सपोजर दिया जाए राइट अमाउंट में मीनिंगफुल तरीके से तो वो बहुत अच्छे से सीखी जा सकती है। उन्होंने ये भी बोला कि जो भी एक्सपोजर दो वो मीनिंगफुल हो, और मीनिंगफुल में जो लर्निंग है आपकी आई है, आप हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखते हो तो आई प्लस वन प्रकार की आपकी लर्निंग होगी। दूसरा उन्होंने बोला कि फर्क है लैंग्वेज की एक्विजिशन में और लर्निंग में, लेकिन लर्निंग को अक्वायर करवाया जा सकता है फेमिलियर एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवा करके। समझ गए ये बात हम? चलिए फटाफट से आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट पहला क्वेश्चन का आंसर करने के लिए हो जाइए तैयार। अब देखते हैं सबसे पहला आंसर कौन कर सकता है, कौन बनेगा ctet के महारथी का फास्टेस्ट फिंगर्स फर्स्ट का पहला सवाल है ये, जल्दी बताइए।
कौन कौन आंसर दे सकता है? जल्दी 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 फटाफट से do let me know. अरे वाह, बल्ले बल्ले कर दी अब तो, क्या ही बात है, क्या ही बात है। इस क्लास में आंसर करने चाहिए 300 बच्चे, वरना तो कोई फायदा नहीं, यूजलेस हो जाएगी ये class. On progress, yes perfect. Likes का आंकड़ा भी बढ़ा दीजिए जनाब, चैट रेट भी बढ़ा दीजिए। स्टेफन क्रैशन की जो थियोरी है सेकेंड लैंग्वेज एक्विजिशन की, कि जो आपकी दूसरी भाषा है उसको नेचुरली अक्वायर करवाना है इनके, इन महाशय के अकॉर्डिंगली, ठीक है, वो किससे नहीं बना है? इनपुट हाइपोथेसिस से, एक्विजिशन लर्निंग से, लर्निंग एबिलिटी हाइपोथेसिस से, नेचुरल ऑर्डर से। देखो बच्चे को स्वाभाविक रूप से सिखाना है, ठीक है, इसके सारे हाइपोथेसिस को कल डिटेल में बताऊंगी। इनपुट देना है लैंग्वेज का, अक्वायर करना है, अर्जन करवाना है, लेकिन लर्निंग एबिलिटी नहीं, बच्चे की क्षमता नहीं चेक करनी है मुझे। एक बात बताओ, डज नॉट कंसिस्ट बोला था तो एक्विजिशन लर्निंग तो आएगा ना, अभी तो तुम्हें एक्सप्लेन करा, इसलिए सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। वाह वाह वाह, स्लो क्लैप बनती है इस पे तो। बताओ जल्दी बताओ। बी, अच्छा ठीक है, समझ गए, बड़े धुरंधर हो भाई तुम लोग तो। लर्न एबिलिटी सी, ठीक है, सी हो गया अपना सही जवाब में। ठीक कर लो जिनका भी आंसर गलत है। डेली 2 बजे का लाइव है, जो स्टूडेंट हमारे साथ कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी करना चाहते हैं, मेरे पास बहुत सारे कमेंट अभी आ रहे थे इसलिए मैं एड्रेस कर रही हूँ यहाँ पे। वाई फोर फोर नाइन आपका कोड है मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, rapid fire. Comprehensible input क्या होता है बताइए। कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, इस क्लास में 200 बच्चे भी नहीं है और मेरा इंटरेस्ट जो है लूज होता जा रहा है। मेरा जो मोटिवेशन है ना आप लोगों के प्यार के साथ आता है, आप लोगों के सपोर्ट के साथ आता है। जब सपोर्ट नहीं तो वो गिरता है। ऐसे मैं पढ़ा दूंगी लेकिन वो वाली बात नहीं रहेगी जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो अभी अपने टीचर से, ठीक है। चलिए जया बंसल, राइट, बताइए कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट जो प्रपोज किया गया था स्टेफन क्रैशन ने 1985 में किया था, तो इसका मतलब क्या है? ओहो बताइए जल्दी जल्दी बताइए फटाफट से। B, B, exposing learners to language somewhat above their level. देखो कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट का मतलब क्या था जनाब? कॉम्प्रिहेंड करना यानी कि अंडरस्टैंड करना, ठीक है, इसका मतलब था अंडरस्टैंड करना।
और कुछ इनपुट दिया जाता है। तो इसमें लर्निंग कैसी रहती है, आई आपने अंडरस्टैंड करा और अगले दिन कुछ नया अंडरस्टैंड करोगे तो आई प्लस वन हो गया ना। तो मतलब एक्सपोज करना लर्नर को लैंग्वेज के अबव लेवल से, ठीक। तो exposing learners to the language below, below नहीं होता, लर्नर के लेवल से नीचे का आप कुछ नहीं पढ़ाते हो। उसके बाद इनेबल करना लर्नर्स को कि बहुत सारी लैंग्वेजेस में रीड करना, नहीं। इनेबल करना लर्नर्स को कॉम्प्रीहेंड करने में आइडियाज पर, किस तरीके से, आई प्लस वन के तरीके से। आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है above the level, slightly above the level, आप दोनों में से कुछ भी टिक कर सकते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। बी ऑप्शन जिन्होंने भी दिया, वाह वाह, कि भाई बच्चे को ना ज्यादा परेशान मत करो, जो सीख रहा है ना उससे कम ही सिखाओ। तो सीख क्या रहा है वो, हर दिन तो रिपीट कर रहा है, रेपिटेशन हो गया, वो तो लर्निंग थोड़ी हुई है, समझे, इसलिए ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे, ऑन प्रोग्रेस चलना है हर एक स्टूडेंट को, मैं मार्क्स दे रही हूँ सबको। चलिए, as per Stephen Krashen, Stephen Krashen के according the effective language teacher is somewhat who can provide input and help make it dash in a low anxiety situation. एक लैंग्वेज का जो टीचर है या लैंग्वेज के जो टीचर है वो वो होती है जो प्रोवाइड करती है इनपुट। मैंने आपको एक इंफॉर्मेशन दी और मैं आपको हेल्प कर रही हूँ make it dash in a low anxiety situation. अगर आप बहुत एंक्शियस हो रहे हो, ठीक है, बहुत ही ज्यादा हड़बड़ी में हो, तो आप कैसे कर सकते हैं, बताइए जरा फटाफट से, फटाफट से बताइए, जल्दी जल्दी से। ग्रामेटिकल सिचुएशन में हो, कॉम्प्रिहेंसिबल सिचुएशन में हो, फ्लुएंट सिचुएशन में हो या इजियर सिचुएशन में हो, बताइए। बी, वेरी गुड। हमें स्टूडेंट को अंडरस्टैंडेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवाना है, ऐसा इनपुट दूं जो अंडरस्टैंडेबल हो, जो समझा जाया जा सके। फर्स्ट क्लास के बच्चे को मैं गुरुत्वाकर्षण सिखाऊं, भाई फर्स्ट क्लास का बच्चा तो अभी अट्रैक्शन भी नहीं समझता है। फर्स्ट क्लास के बच्चे की साइकोलॉजी अभी आकर्षण ही नहीं समझता, हम उसे गुरुत्वाकर्षण सिखा रहे हैं, कैसे चलेगा काम? Unless if somebody is a designer baby, ठीक है, कोई डिजाइनर बेबी पैदा हुआ है तो उसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, वो वो ह्यूमन बेबी है ही नहीं, फिर वो तो एआई से बना हुआ है। पर यहाँ पर हम कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट देंगे जो समझे जाए, मतलब समझ गए तुम, समझ गए ना? <laughs> ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बी, देखो इनपुट ऐसा नहीं कि फ्लुएंट हो, आप एक छोटा बच्चा है, मैं उसको बोल रही हूँ hi guys what's up, how is it, how is it going, what's been happening, मैंने सारी इंग्लिश झाड़ दी, बच्चा कहेगा अच्छा क्या बोला मैडम जी, कुछ समझ में तो आया नहीं, ठीक है, तमद में आया नहीं है बत्ते तो। तो हमें क्या करना है, इजी बनाना है लेकिन कॉम्प्रिहेंसिबल अंडरस्टैंडेबल बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। स्टेफन क्रैशन के अकॉर्डिंग अगर एक लर्नर एक स्टेज पर है आई, सबको पता है इसका आंसर, ढाई सौ बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे और सैल्यूट देंगे, ग्रैंड सैल्यूट। तो जो एक्विजिशन है, जब जब भी अर्जन होगा और जब भी बच्चे को एक्सपोज किया जाएगा, कैसी कंडीशन में, जो आई प्लस वन में है, कैसी कंडीशन में करोगे, इनफ इनपुट में, इनकॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट में, कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट में या नॉट इनफ इनपुट में? You all know the answer, don't you? एक क्वेश्चन को घुमा फिरा के कैसे पूछा जा सकता है, उसका ये बहुत बड़ा उदाहरण है। बताइए फटाफट से। Okay, Pooja Kumari, Soni Yadav, Madhu Rajput, Menka Chaurasia and everybody else. Very good. Comprehensible input. अगर एक बच्चे की लर्निंग आए है तो वो हर दिन आई प्लस वन सीखता है और यही इनपुट को हम बोलते हैं कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। देखो एक वर्ड है पेडागॉजी में, बहुत ही उचित वर्ड है। जब हम समझते हैं ना कॉम्प्रीहेंड का मतलब, ये वर्ड डिराइव हुआ है कॉम्प्रीहेंशन से। कॉम्प्रीहेंशन हमने अक्सर सीखा होगा, समझा होगा रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन के साथ कि भाई मैडम ctet में पंद्रह नंबर का रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन है, है ना, पंद्रह नंबर का। इसमें खाली रीडिंग नहीं है, अंडरस्टैंडिंग है। So reading with understanding, comprehend करने का मतलब है अंडरस्टैंडिंग, कॉम्प्रीहेंसिबल का मतलब भी है अंडरस्टैंडिंग। Are we guys understanding? बताइए क्या हम अंडरस्टैंडिंग है इतने? अगर हैं तो बढ़िया सा जो क्राशन की जितनी भी थियोरी है उसको लेकर के आप बता दो, इसमें मैच द फॉलोइंग में। देखो भले ही आपको बाकी ना पता हो, पर ये तो पता होगा कि स्टेफन क्राशन की थियोरी क्या कहती है। क्या वो इनपुट हाइपोथेसिस पर है, क्या वो टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स पर है, क्या वो टास्क बेस्ड लैंग्वेज टीचिंग पर है, या फिर वो लैंग्वेज एंड माइंड पर है। मैच द फॉलोइंग है। बाकी साइकोलॉजिस्ट भले ही ना पहचान पाओ, स्टेफन क्राशन पहचान जाओ और गर्व से गर्वित फील करवाओ अपनी टीचर को। बताइए बताइए फटाफट से बताइए। ओहो, दो सौ बीस से दो सौ आठ, कसम से बहुत गर्वित फील करवा रहे हो, इतना कि ऐसे मन हो रहा है कि पूरे दिन तुम्हें आज पढ़ाऊं मैं। Good. Preeti Kashyap, Madhuri Verma, Madhuri Verma and Pooja, very good. काफी नए स्टूडेंट्स मुझे दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो क्या हो गया ये देखो, स्टेफन क्राशन ने दिया था इनपुट हाइपोथेसिस, ठीक है, या कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट हाइपोथेसिस। तो आप ए को मैच करोगे थर्ड से, ठीक है। अच्छा, कल हमने चॉम्स्की जी के बारे में पढ़ा था, तो ये भी पता होना चाहिए नॉम चॉम्स्की ने कौन सा इनपुट, कौन सा हाइपोथेसिस या कौन सी थियोरी दी थी। नॉम चॉम्स्की की थियोरी कॉलम ए से बताएंगे किसके साथ मैच कर रही है, बताइए फटाफट से। Stephen Krashen input hypothesis, but what about the rest of you, but what about the rest of them, बताइए जल्दी जल्दी बताएंगे। और अरे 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 जल्दी जल्दी जल्दी, देखो इस सैटरडे हम फिगर्स ऑफ स्पीच करने वाले हैं। जब भी हमारी फिगर्स ऑफ स्पीच की क्लास होती है तो वो बॉलीवुड गानों पर होती है, ठीक है। तो बहुत ही एक्साइटिंग और इंटरेस्टिंग सेशन के लिए तैयार हो जाओ। सीट की पेटी अभी से कस लो क्योंकि मौसम बिगड़ने वाला है अभी इस क्वेश्चन के बाद। वेरी गुड, लैंग्वेज टीचिंग नहीं guys, task based language teaching नहीं है, लैंग्वेज एंड माइंड पर है। हमारे जो नॉम चॉम्स्की हैं वो साइकोलिंग्विस्ट है, मनोविज्ञान की भी बात करते हैं, ठीक है। तो वो माइंड को रीड करते हैं, लैंग्वेज एंड माइंड। उन्होंने देखा कि बच्चे के ब्रेन में क्या चल रहा है, वो कैसे लैंग्वेज को आ, समझ सकता है, तो लैंग्वेज एंड माइंड पर थी, इसलिए हम डी को फोर्थ के साथ जोड़ेंगे। अब देखो ये मैच द फॉलोइंग कहाँ मैच करता है, ए को थर्ड, डी को फोर्थ, बताइए कहाँ मैच कर रहा है, कहाँ मैच कर रहा है, फटाफट से बताएंगे। टू गुड, वेरी गुड। ये मैच कर रहा है हमारा बी एंड डी में, ए का थर्ड, डी का फोर्थ, ए का थर्ड, डी का फोर्थ। इन दोनों ऑप्शन को आज क्या डेट है, आज तारीख है आज चौबीस मई, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई। इसको स्टैंड बाय पे रख रही हूं मैं, होल्ड पे। इन दोनों क्वेश्चन को मार्कअप कर लो। जब जेम्स एशर और प्रभु की थियोरी बता दूंगी उसके बाद मैच द फॉलोइंग का आंसर आ जाना चाहिए बी या डी में से, ठीक है। मैम मोटिवेट करो, इंग्लिश में थर्टी ऑन थर्टी लाना है बेटा। ऐसी मोटिवेशन भी क्या मोटिवेशन की, मोटिवेट कर कर और बोल कर किया जाए। मोटिवेशन तो क्लास में आने से ही आ जानी चाहिए कि जब मैडम बाय हुक और बाय क्रूक इतना एफर्ट हम पे लगा रही है तो हमें तो सिर्फ क्लास में ही आना है, उसके बाद तो अपने आप क्लास इंटरेस्टिंग बन जानी है। देखो जितने ज़्यादा स्टूडेंट, जितना ज़्यादा सपोर्ट, उतने मेरे पास एग्जाम्पल्स हैं, उतना मेरे पास मेरे पास एनर्जी है और मोटिवेशन है आप लोगों को मोटिवेटेड रखने की। तो वो प्यार ही तो चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Comprehensible input as proposed by Krashen is, जो कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट क्रैशन ने प्रपोज किया था वो क्या है? सोचो, समझ के आंसर कर दो, बताइए फटाफट से। लेट्स फाइंड आउट कितने पानी में हो तुम लोग। टू फोर्टी टू हो गए हैं। तुम चाहते हो अगर ये तीन बजे तक मस्त क्लास चले तुम्हारी तो आंसर अभी करना पड़ेगा। बता दो जल्दी जल्दी बता दो।
Good, very good, very good, काबिल तारीफ। ये क्वेश्चन पीवाईक्यू का तो है ही। Exposing learners to language somewhat above their level, I plus one, comprehensible input यही तो कहता है। Exposing learners below their level नहीं, इनेबल करना मेनी लैंग्वेजेस में इनेबल करना नहीं, ये ऑप्शन है, पहले भी पूछा जा सकता है। अब देखो शायद रिपीटेड क्वेश्चन था वो, इसलिए हम सेवेंथ दोबारा से शुरू कर रहे हैं। इनमें से क्या एग्जाम्पल है जिसमें टीचर ट्राई कर रहा है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट प्रोवाइड करने का स्टेफन क्राशन की हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग, ठीक है। इनमें से एक एग्जाम्पल है जिसमें मैं कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट प्रोवाइड करवा रही हूँ। Which option is that? What is that option? Quickly do let me know. Providing students with text of their own levels for reading practice. अब प्रोवाइड कर रहे हो स्टूडेंट्स को, um, एक टेक्स्ट के साथ जो उनका खुद का लेवल है प्रैक्टिस करने का, रीडिंग प्रैक्टिस है। शेयर करना न्यूज़पेपर आर्टिकल स्टूडेंट्स के साथ और उन्हें बोलना कि आप उन्हें बोल बोल के तेज तेज से पढ़िए और पढ़ाइए। या नेक्स्ट आ जाता है अपने पास में under, underlining important words in a passage. आप अंडरलाइन करिए इंपॉर्टेंट वर्ड्स को पैसेज में और चेक कीजिए अगर कोई स्टूडेंट कॉम्प्रीहेंड कर पाता है, यानी कि समझ पाता है उनका मीनिंग, या फिर प्रोवाइड करना स्टूडेंट्स को टेक्स्ट जो स्लाइटली उनके लेवल के ऊपर हो। वेरी गुड, वेरी गुड, कर दिया सत्यानाश एक बार फिर से। अगर मैं स्टूडेंट को अपने उनके खुद के लेवल का टेक्स्ट प्रोवाइड करवाऊंगी तो वो कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट है ही नहीं, क्योंकि वो चीज़ तो वो डेली पढ़ते रहेंगे, तो ड्रिलिंग हो गई, पूर्वाभ्यास हो गया, ठीक है। This practice is known as drilling. अगर मैं न्यूज़पेपर आर्टिकल्स शेयर करूं स्टूडेंट्स के साथ और उन्हें बोलूं कि बोल बोल के पढ़ो तो कोई फायदा नहीं है। बोल बोल के पढ़ने से क्या होगा, आजकल साइलेंट रीडिंग के अलावा कोई किसी को पूछता नहीं है। अगर मैं अंडरलाइन करवाऊं इंपॉर्टेंट वर्ड्स पैसेज में और चेक करूं स्टूडेंट कॉम्प्रीहेंड कर पाता है उनके मीनिंग, कॉम्प्रीहेंड करना यानी कि समझ पाना, उन कठिन शब्दों को समझना इज कॉम्प्रीहेंशन। लेकिन अगर मैं स्टूडेंट को प्रोवाइड करवाऊं उन टेक्स्ट के साथ जो उनके लेवल के थोड़ा सा ऊपर होगा तो आई प्लस वन हो गया ना, ये हुआ कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। तो अब तुम रीड कर रहे हो मेरे साथ साथ, पहले क्या हो गया था, कौन सा सांप सूंघ गया था। वेरी बैड गाइस, एक चीज को बार बार घुमा फिरा के ऐसे नहीं तो ऐसे, ऐसे नहीं तो ऐसे करवाया जा रहा है, but you all are just not getting it. आपका कॉम्प्रिहेंशन कहाँ चला गया है बताइए। 110 आए थे, क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। अब अगर इस क्वेश्चन का आंसर 250 बच्चों ने नहीं दिया ना, I am gonna end the class immediately and I am not even kidding. यहाँ पे आपको रिवॉर्ड या पनिशमेंट से कोई फायदा नहीं है, टीचर को अल्टीमेटली हाथ जोड़कर जाना ही पड़ेगा कि तुम पढ़ने आए ही नहीं हो। कितना ही तुम्हें प्यार दे दें, कितना ही तुम्हारी टाइम से क्लास चला दे, कितनी तुम्हें वर्ड पजल खिला दे, कितना ही चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The class hasn't gotten over yet. Ma'am बहुत टफ है English. Shivangi Chauhan, you seem new to our class. अगर आप एक हफ्ते हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो फिर हम उस टफ को बहुत आसान बना सकते हैं, हम और आप मिल करके, and this I can guarantee. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन सोच समझ के आंसर करना आप। Who gave the terms acquisition, observation, natural input, dominant hypothesis in the theory of second language learning? दूसरी लैंग्वेज को लर्न करना है, ठीक है, अर्जन, ऑब्जर्व करना, स्वाभाविक, इनपुट देना, डोमिनेंट हाइपोथेसिस, जो सेकेंड लैंग्वेज लर्निंग में आप सीखते हैं तो वो टर्म्स किसने दिया है, किसने दिया है? 230 बच्चे आंसर करेंगे अभी मुझे, किसने दिया है बताओ। अब मुझे कुछ आने लगा है, कुछ अभी बहुत कुछ आने लगेगा पांडे जी। गुड, Stephen Krashen, अभी अभी इनके बारे में पढ़ा, मतलब विवियन कुक, स्टीवन पिंकर, वाइगॉट्स्की, अभी तो बात ही नहीं हुई, अभी तो पढ़ेंगे ये तो। चलो कंफ्यूज करने वाले नाम थे, पर वाइगॉट्स्की की थियरी अभी हम डेफिनेटली पढ़ने वाले हैं। Option number A has to be the right जवाब। लैंग्वेज के पेपर में नाक मत कटवाना, पक्का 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 आएगा ये क्वेश्चन। ठीक है कमल जी, देखिए जो टर्म है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, ये किसके साथ एसोसिएटेड है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, वाइगॉट्स्की, स्टेफन, नॉम या फिर जेम्स एशर, बताइए। मीनवाइल एक काम करो, कमेंट सेक्शन में मुझे एक और आंसर करो। नॉम चॉम्स्की के वो जो चार कीवर्ड्स मैंने आपको कल बताए थे, जो संजीवनी बूटी से भी अमूल्य थे आपकी जान, आपके प्राण और आपके ज्ञान को बचाने के लिए, उसका आंसर मुझे कर दो कमेंट सेक्शन में। चार keywords of Noam Chomsky that I discussed yesterday itself, बताइए फटाफट से। मेनका चौरसिया, वेरी गुड। Stephen Krashen भी बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट मुझे आई प्लस वन की बात की गई है। हमने क्वेश्चन से एक नया टर्म भी कॉइन करा यहाँ से, यहाँ पे comprehensible input. Are we getting the point? Yes. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, मेरे को कमेंट सेक्शन में कॉम्प्रोमाइजेशन नहीं चाहिए। नॉम चॉम्स्की के चार फंडामेंटल्स आप बताइए फटाफट से। नेचुरल अप्रोच अगर हम लैंग्वेज को लर्न करने के लिए डेवलप करें तो वो किसके द्वारा की दी गई थी? Krashen and Terrell, Chomsky, Berlitz, Henry, Goines. देखो भाई, यही क्वेश्चन आज मैं अपनी पेड क्लास में 12 बजे डिस्कस कर रही थी और जो मेरे पेड वाले स्टूडेंट्स हैं वो पक्का इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। जल्दी बताइए फटाफट से। Very good Shanno, very good. बाकी लोगों का क्या है कहना? ह्यूमैनिटी नहीं थी Afsa Khan, I did not discuss the word humanity yesterday. LSRW भी नहीं किया था Deepa Rani. Very good, critical period था Prachi Gupta, rest of them are correct. Very good Twinkle Agarwal, क्या बात है, क्या बात है, थैंक यू, थैंक यू।
हम्म, चॉम्स्की बोला था बस मैंने कल, एक वर्ड बोल के चली गई थी शिवांगी में, है थिंकिंग innate critical thinking <laughs> Puja Kumari, ठीक है, चलिए okay okay okay. Answer natural approach अगर मुझे लैंग्वेज की डेवलप करनी है तो वो एक क्रैशन और टेरल के द्वारा दी गई थियोरी है, एक बुक में उन्होंने लिखा था। नेचुरल होता है स्वाभाविक, बच्चे को दूसरी भाषा भी ऐसे सिखाओ कि मानो उसकी पहली भाषा हो। कैसे सिखा सकते हैं? ये सारी लर्निंग को एक्विजिशन बनाकर कर सकते हैं जनाब। अगर मैं जहाँ पे जानबूझकर बच्चे को लर्निंग सिखा रही हूँ कि मैं इंग्लिश में कमेंट्स ही एक्सेप्ट करूंगी वरना नहीं करूंगी, बच्चे को मैं वहां बोलूं जैसे मन करे, जब मन करे, जितना मन करे उतनी इंग्लिश बोलो, जब मन करे तब बोलो, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं, कोई फोर्सफुल लैंग्वेज नहीं है। अच्छा, फॉर्मल इंस्टीट्यूट में ना भेज के मैं घर परिवार में ही इंग्लिश बुलवाऊं, आसान हो जाएगा। मैं चेतन प्रक्रिया ना बना के अचेतन, भाई सो सपने भी इंग्लिश में देखो तुम, मजा आ जाएगा। मैं एक्सटर्नल फोर्स ना लगाकर कोई फोर्स भी ना लगाऊं कि भाई कोई जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती है ही नहीं। मैं स्कूल ना भेजकर घर परिवार में सिखाऊं, मैं दूसरी भाषा को पहली भाषा बना सकती हूँ। एंड गोल इसका यही निकलेगा। मतलब बच्चे को बस ऐसा मार्केट, ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवा दो जहां पे वो परिचित माने, एक्सेप्टेंस उसको मिले, कहीं मजाक ना उड़े उसका, ठीक है। फिर भी कैसे सही हो गया देख लो अब्दुल्ला जी, ये तो पढ़ाई से होता है। कौन कमबख्त कहता है ctet सिर्फ पेड क्लास में आने से निकलता है, फ्री में भी निकलता है, लेकिन वो मोटिवेशन होनी चाहिए, वो जज्बा होना चाहिए क्लास में रहने का, ठीक है। तो यहाँ natural approach Krashen and Terrell दोनों ने दिया था अपनी बुक में, नेचुरल अप्रोच के द्वारा, ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलने के लिए हो जाओ तैयार। अभी तो आधे ही क्वेश्चन हुए हैं, कल वाले चॉम्स्की के भी क्वेश्चन रह गए थे, वो भी कंप्लीट करने हैं, तो थोड़ी सी स्पीड बढ़ाओ और 260 बच्चे आ जाओ जल्दी से। कितने पार्ट्स हैं स्टेफन क्रैशन की थियरी के सेकेंड लैंग्वेज एक्विजिशन को लेकर के, कितने पार्ट्स हैं सोचो, ए बी सी डी। अब सुनो, सुनो मेरी बात, हमारा डेली लाइफ ना 2:30 बजे या 2:50 2:40 पे नहीं होता, 2 बजे होता है शार्प। कल जितने बच्चे अभी हैं ना इस क्लास में 260 हैं, तो ये 2 बजे मिल जाने चाहिए। अटेंडेंस मार्क कर लूंगी मैं, उसके बाद दरवाजे लॉक हो जाएंगे, फिर देख लेना एंट्री मिल जाए तो। निधि मैम होनी चाहिए, पेड हो या फ्री हो, क्या ही बात है दीक्षा, क्या बात कही, thank you. अरे वाह, 4 पार्ट्स देखते हैं। चलो इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बता देना कितने पार्ट्स हैं। 1 2 3, गिनती में तो आंसर करना है, उंगलियां तो दर्द होगी नहीं तुम्हारे, जैसे लाइक का बटन दबाने में हो जाती होंगी पर ये नंबर लिखने में नहीं होंगी। सेकेंड लैंग्वेज एक्विजिशन क्या होती है बताइए। अब थोड़ा सा डिटेल में जाओ, होता क्या है second language acquisition? What manner in which a child learns their native tongue, the learning process of grammar rules, the process of learning a second language different from your native language, choosing to ignore grammar to communicate with native speakers more efficiently. बताइए क्या होती है सेकेंड लैंग्वेज का एक्विजिशन?
देखो जो बाहर के लोग होते हैं ना, वो अंग्रेजी सीखने के लिए ग्रामर नहीं सीखते। जो अंग्रेज होते हैं वो इंग्लिश को नेचुरली बोलते हैं। जैसे हमने हिंदी सीखी तो हमने व्याकरण नहीं सीखी, बोलना सीखा। तो डी ऑप्शन सही होगा। देखो लर्निंग और एक्विजिशन कैसे डिफरेंट है वो तो मान लिया, लेकिन सेकंड लैंग्वेज को हमने अक्वायर करना है तो वो हम कैसे मानेंगे? हम इग्नोर करेंगे ग्रामर को और कम्युनिकेट करना सिखाएंगे अपने बच्चों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेफन क्रैशन के अकॉर्डिंग एक्विजिशन क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट से। Good Nilmani Patel, very good very good. देखिए, a model for learning a second language that revolves around first acquiring grammar skills. Acquisition होता क्या है कि एक मॉडल जिसमें लर्न कर रहे हैं सेकेंड लैंग्वेज जो रिवॉल्व करती है फर्स्ट ग्रामर स्किल्स के अराउंड, ग्रामर नहीं होती है। A style of learning second language that emphasizes writing while ignoring, नहीं। A classroom based approach to learning a third language, नहीं। An organic method in which the learner develops language skills from immersion. डूब गई मैं तुझ में, डूब कर सीख गया बच्चा, उस लैंग्वेज में लीन होकर सीख गया, ठीक है। D, very good. Next question, ये अच्छा क्वेश्चन था जिसमें बच्चे ग्रामर टिक कर सकते थे, पर उसके पहले वाले क्वेश्चन ने हमें सीख दिया और बचा लिया। Instructional material that contains meaning to the students is known as. एक इंस्ट्रक्शनल मटेरियल जिसमें मीनिंग हो बच्चे के लिए, उसे हम क्या बोलेंगे? Target language, learning objective, scaffolding या कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। ऐसा मटेरियल जिसमें मीनिंग हो बच्चे के लिए, इसको हम क्या बोलेंगे? कमेंट सेक्शन में बताने का है, जल्दी जल्दी से बताइए, बता देंगे। चलिए दो क्वेश्चन कमेंट सेक्शन के मैं आपको दे चुकी हूँ। एक काम करते हैं, कल हम आते क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, पंद्रह से बीस क्वेश्चन है और चॉम्स्की के क्वेश्चन। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बातें दो तीन बता देना चाहूंगी, क्योंकि आपके दिमाग की कान में अभी जू तो रेंग नहीं रही है, ना ही बात पल्ले पड़ रही है, समझ आ रही है। ये स्टेफन क्रैशन की थियोरी लैंग्वेज में भी और पेडागॉजी चाहे किसी भी सब्जेक्ट की हो, इक्वली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वाई? क्योंकि यहाँ से आपके सारे फंडामेंटल्स क्लियर होंगे। ये थियोरी जो मैंने आज यूट्यूब पे पूरा अच्छे से आप लोगों तक पहुंचाई है, ये जिंदगी भर के लिए काम आएगी, चाहे ctet आने वाली कितनी भी पीढ़ी एग्जाम दे, आप एग्जाम दो, आपके बच्चे एग्जाम देंगे, हमेशा काम आएगी। अब आपने जाना है सीधा यूट्यूब पर, teachers adda यूट्यूब चैनल पर, हमने प्लेलिस्ट बनवा दी है आपकी। जैसे ही आप जाएंगे तो देखो स्टेफन क्रैशन है मेरी साइड में, से हाई टू हिम। और उसके बाद हम क्या करेंगे, म्यूट कर देंगे।
ठीक है, जैसे ही हमने किया म्यूट, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कमेंट सेक्शन के टॉप में डाउनलोड आवर ऐप। यहाँ से मैं एप्लीकेशन डाउनलोड करूंगी, नंबर ए फ्री पीडीएफ के लिए, नंबर बी पांच हजार कॉइन्स के लिए। ये दो चीजें मैं कर लूंगी। जैसे ही मैं जाऊंगी यहाँ पे ऑल कोर्सेज में, फिर मैं जाऊंगी गवर्नमेंट एग्जाम, फिर यहाँ पांचवें नंबर पे टीचिंग है। मेरे पास इतने सारे बैचेस हैं कि मैं उंगलियों पर गिनते थक जाऊंगी, पर मेरी तैयारी नहीं रुकेगी teachers adda टीम के साथ। हर एक टीम, हमारी टीम के जितने भी टीचर्स हैं, एक तो बहुत ही अच्छी ट्यूनिंग के साथ है और अच्छे एक्सपीरियंस के साथ है। यहाँ पे टीम में हर एक टीचर का एक दावा है कि अपने अपने सब्जेक्ट में फुल मार्क्स दिलवाने हैं। ठीक है, वो कैसे हो सकता है भाई? आपके पास बीपीएससी की तैयारी है, आज शाम को छह बजे मिलेंगे क्लास में। बीपीएससी हायर सेकेंडरी टीचर की तैयारी है, बीपीएससी सेकेंडरी टीचर की तैयारी है, सुपर टेट की तैयारी है, बीपीएससी नॉर्मल और डी ट्रिपल एस भी है, UP TET, HSSC TGT, super TET, Jharkhand PGT, MP ESB PGT, UTET, KVS, PRT के इंटरव्यूज अभी शुरू होंगे। इतने सारे बैच की वन स्टॉप तैयारी आप टीचिंग महापैक के साथ कर सकते हैं। मैं कुछ नहीं कह रही हूँ इधर जाओ उधर जाओ, जहां टीचर जा रहे हैं ना उधर जाओ। टीचर कह रहा है कि आज से अगले एक साल तक जितने भी एग्जाम्स अभी चल रहे हैं या आगे आएंगे, सबकी तैयारी हम वन स्टॉप सोल्यूशन में आपको करवा देंगे। टेस्ट सीरीज, ई बुक्स के साथ, लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस के साथ और मेरे खुद के बनाए हुए नोट्स के साथ। हर एक टीचर अपने नोट्स आपको प्रोवाइड करते हैं अपने क्लास में, लाइव भी, रिकॉर्डेड भी अटैच हो जाते हैं और वो आपको टेलीग्राम ग्रुप्स में भी मिल जाते हैं। तो आप उनके साथ अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये जो बारह महीने का कोर्स वर्क है, कोर्स प्लान है, इसमें हमारे साथ जुड़ जाइए। और ये मेरा रिगार्ड है क्योंकि मैं प्रॉमिस करती हूँ कि ctet एग्जाम में आपको क्वालिफाई गारंटीड करवाऊंगी। ठीक है, तो कोर्स का जो एक्चुअल प्राइस है वो है दरअसल पंद्रह हजार। ऊपर कुछ ये कूपन दिया हुआ है, इसमें आपको डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन जो सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा वो मैं आपको कोड अभी प्रोवाइड करवा रही हूँ। आपको पता ही है वाई चार सौ उनचास हर पेज पे मैं आपकी सहूलियत के लिए लिख के रखती हूँ। तो एक्चुअल में ये जो पंद्रह हज़ार का बैच है वो आपको मिल जाता है thirty four hundred forty nine rupees का। इस पर फर्दर डिस्काउंट मिल जाता है आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने का पाँच हज़ार कॉइन्स, जिसको आप अगर रिडीम करोगे तो ये आपको तैंतीस सौ रुपये का पड़ जाएगा। ठीक है, कोड अपना याद रखिएगा वाई चार सौ उनचास। तो मैं कहती हूँ ईस्ट और वेस्ट महापैक इज द बेस्ट. इधर उधर मैं आपको कंफ्यूज करना चाह नहीं रही हूँ। अगर आपको ये क्लास दिल तक छुई और पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि यहाँ देखो इसकी प्लेलिस्ट बन चुकी है। इस वीडियो के अगर मैं डिस्क्रिप्शन में देखूँ तो यहाँ पे जितनी भी अच्छे से थियोरी प्लस क्वेश्चंस हो रहे हैं, इन सभी की प्लेलिस्ट एकदम सॉलिड तरीके से बन चुकी है। आप इन्हें देखना शुरू कीजिए। ये नई प्लेलिस्ट है हमारी दो हज़ार तेईस की तैयारी के लिए। ठीक है, तो इतना सारा जो आप प्यार दे रहे हैं ना, इसकी भरमार और बौछार कर दीजिए। I will see you tomorrow बारह बजे हमारे पेड बैच में, दो बजे हमारी फ्री क्लास में, और शाम को आज मिलूंगी मैं आपसे बीपीएससी के सातवें चरण की तैयारी के लिए। चलिए ये एग्जाम्स फतेह करते हैं क्योंकि नौकरी हमारा इंतजार कर रही है। बाय।